Hello guys, welcome back to my YouTube channel Vandu Handcraft. आज के वीडियो में छत्तीस इंच विग्रह के लिए पटका तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ हैवी सिल्क फैब्रिक लिए हैं।
तीस इंच लंबाई के दो पीस कट किए हुए हैं। इसके एक ओर की जो चौड़ाई है वो सेवन इंच की है और ऊपर की ओर यहाँ फोर एंड हाफ इंच की है। इसे हमने तिरछा दोनों ओर कट किया हुआ है और लाइनिंग के फैब्रिक की जो चौड़ाई है वो एट एंड हाफ इंच की है। यहाँ ऊपर की ओर हमने पतला कट किया है और नीचे की ओर यहाँ इस तरह चौड़ी है। इस तरह के हमें दो पीस चाहिए होगा। सीक्वेंस वाली सिल्क की फैब्रिक है ये। अब यहाँ इस तरह आप पहले यहाँ चारों ओर से लाइनिंग के साथ हमें पहले स्टिच लगानी है। यहाँ ऊपर की ओर आप इस तरह अस्तर के फैब्रिक को यहाँ नीचे मोड़ लें और इस फैब्रिक को यहाँ इस तरह मोड़ते हुए यहाँ ऊपर की ओर से स्टिच लगाना शुरू करें। यहाँ दोनों पीस में आप पहले चारों ओर से स्टिच लगा लें। लगाने के बाद अब यहाँ लाइनिंग के फैब्रिक को इस तरह मोड़ते हुए आप चारों ओर दोनों पीस में यहाँ स्टिच लगा लें। पहले यहाँ लाइनिंग को मोड़ते हुए थ्री साइड हमने स्टिच लगा लिया है दोनों पीस में। अब यहाँ लेस को रखते हुए स्टिच करेंगे थ्री साइड, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अब नीचे की ओर यहाँ घुमाते हुए स्टिच कर लें। यहाँ दोनों पीस में हमने थ्री साइड लेस को स्टिच कर दिया है। इस तरह ही हमने इस पीस में भी लेस को स्टिच कर दिया है। अब यहाँ ऊपर की ओर यहाँ दो प्लीट हम यहाँ सेट करेंगे। इस तरह ही इस पीस में भी इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आप प्लीट को स्टिच कर लें।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।
अब यहाँ घुमाते हुए एक दूसरे पे रखते हुए यहाँ स्टिच लगा लें।
छत्तीस इंच विग्रह के लिए यहाँ पटका बनकर तैयार हो गई है। इसकी जो टोटल लंबाई है यहाँ हमने डबल करके रखा हुआ है, यहाँ उनतीस इंच आ रही है। उनतीस के डबल आप।
अट्ठावन इंच लंबाई में गणेश जी के लिए पटका बनकर तैयार हो गई है। वीडियो आपको कैसा लगा गाइस प्लीज़ मुझे कमेंट करके बतलाइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।